नमस्कार दोस्तों, Vijay Academy में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। पिछली क्लास में हमने क्वेश्चन नंबर पंद्रह तक कर लिए थे आय व्यय खाते के, और अब हम आय व्यय खाते में सोलहवें नंबर के क्वेश्चन से अपनी ये क्लास चालू करते हैं। तो अगर आप ये पहली क्लास देख रहे हैं तो वो क्लास इसके बाद ज़रूर देख लीजिएगा। और ये पहली क्लास मानता हूँ मैं, कई बच्चे होंगे कि यही वीडियो सबसे पहले देख रहे होंगे। तो देखिए, मैं आपको एक ओवरव्यू समझा देता हूँ दो मिनट में फिर से, और जो बच्चे पुराने हैं उनके लिए वापस से रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले अपन रिवीजन। तो देखिए, गैर लाभ गैर व्यापारिक संस्थाओं के लेखे। अब गैर व्यापारिक संस्थाओं का मतलब क्या है? गैर व्यापारिक मतलब ऐसी संस्थाएं जो क्या कर रही हैं, जो व्यापार नहीं करना चाह रही हैं, जो व्यापार नहीं करती हैं, पर वो कुछ करती हैं, कुछ करती हैं मतलब एक एक्टिविटी करती हैं वो संस्थाएं। जैसे एक ट्रस्ट है, एक ट्रस्ट है जो मैं एग्जांपल पिछली बार दिया था उसी एग्जांपल को कंटिन्यू रखता हूं ताकि पिछले बच्चों का रिवीजन हो जाए और नए बच्चों का उसमें उनको समझ में आ जाए। तो ये क्या कर रही है, ये संस्था एक स्कूल चला रही है, स्कूल चला रही है और इन बच्चे, ये जो बच्चे आते हैं इनसे ये क्या करते हैं, या तो इनको ये फ्री में शिक्षा दे देते हैं, मतलब कोई पैसे नहीं ले रहे हैं, या फिर इनसे कितने रुपए लेते हैं, पचास रुपए, जैसा कि मैंने पिछले एग्जाम्पल बताया था, ठीक है। तो ये इतने पैसे कम ले रहे हैं या फ्री में इनको पढ़ा रहे हैं, ऐसा क्यों करती हैं ये संस्थाएं? तो देखिए, ये जो संस्थाएं हैं, ये स्कूल बनाने का इनका उद्देश्य क्या है कि ये जो गरीब बच्चे हैं या वो बच्चे जो अच्छी शिक्षा अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, उन्हें एक अच्छी शिक्षा दी जाए, कम पैसों में दी जाए। तो इसलिए ये इतने कम पैसे लेते हैं। बट इतने कम पैसे में इतना स्कूल चल सकता है क्या? इतना बड़ा स्कूल है, इसमें टीचर्स होंगे, फर्नीचर होगा, इलेक्ट्रिसिटी बिल आएगा और कई तरह के खर्चे होंगे, इनको ट्रांसपोर्टेशन की गाड़ियां लगानी होंगी, उन सब के खर्चे ये करेंगे। तो ये खर्चे फिर कहाँ से लेंगे जब अगर ये पचास रुपये लेंगे या फ्री में पढ़ाएंगे तो? तो इसके लिए क्या होता है, जो बड़े बड़े डोनर होते हैं, दानदाता होते हैं, जो समाज में अच्छे काम के लिए जिनके पास कुछ पैसे ज़्यादा होते हैं और वो चाहते हैं कि समाज में कुछ अच्छा हो, हमने इतने पैसे कमा लिए, तो वो क्या करते हैं, वो इन्हें डोनेशन देते हैं। अब डोनेशन कितना दिया, मान लीजिए डोनेशन इन्होंने दिया इस इनको दस लाख रुपए का, ठीक है। तो ये इनका मेन जो इनकम हो रही है वो क्या हो रही है, ये डोनेशन से हो रही है। पचास रुपए कोई इनकम नहीं है, तो एक नाम मात्र की फीस लिया है। मेन जो इनकम है वो है ये डोनेशन। ये डोनेशन आता है और ये डोनेशन से ये सारे खर्चे करते हैं और इन बच्चों को ये एजुकेशन की शिक्षाएं देते हैं। ऐसे ही ये हॉस्पिटल काम करेगा, हॉस्पिटल में क्ला हॉस्पिटल में मरीज आएंगे, उनको फ्री में या बहुत कम पैसे में, जैसा कि आपने देखा सरकारी अस्पतालों में दस रुपये पाँच रुपये की पर्ची बनाई जाती है और उनको उसमें ट्रीटमेंट दिया जाता है, ठीक है। और उनका क्या होता है, गवर्नमेंट से ग्रांट मिलती है। तो इसमें हम क्या बोल रहे हैं, स्कूल पे वापस आ जाते हैं, डोनेशन मिला है। अब क्या होता है, इस स्कूल को चलाने के लिए एक मैनेजमेंट होगा, जो क्या करेंगे, इन स्कूलों को देखेंगे कि यहाँ पर सैलरी सही जा रही है नहीं जा रही है, सारे काम सही हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। बट अब जो ये व्यक्ति है जिन्होंने ये पैसे दिए हैं, ये जो व्यक्ति हैं इन्होंने ये पैसे दिए हैं, ये भी तो देखना चाहते हैं कि जो हम इनको डोनेशन दे रहे हैं इसका सही इस्तेमाल किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है। तो इसीलिए, और सरकार भी ये देखना चाहती है कि जो पैसा कल्याणकारी चीज़ों के लिए, लोगों के भले के लिए दिया जा रहा है, उसका सही इस्तेमाल किया जा रहा है या नहीं, कोई फ्रॉड तो नहीं किया जा रहा है। तो इसीलिए क्या किया गया है, इनके लेखे बनाए जाते हैं। तो उसी को ही क्या कहते हैं, गैर व्यापारिक संस्थाओं के लेखे। और इनका उद्देश्य प्रॉफिट कमाना है क्या? प्रॉफिट कमाना इनका उद्देश्य होता है क्या इन संस्थाओं का? नहीं, इनका उद्देश्य प्रॉफिट कमाना बिल्कुल नहीं होता है। और इसीलिए इनके जब आप देखेंगे तो इनके जो लेखे बनते हैं वो क्या बनते हैं, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट। मतलब आपने कितनी इनकम हुई है और आपको कितना एक्सपेंस हुआ है ये बताना है, आपको प्रॉफिट नहीं बताना है, क्योंकि आपका उद्देश्य प्रॉफिट कमाना है ही नहीं। तो चलिए, जो नए बच्चे होंगे उनको समझ में आ गया होगा, और जो पुराने बच्चे होंगे जिन्होंने पहली क्लास देखी थी उनका रिवीजन हो गया होगा। पंद्रह क्वेश्चन तक हमने सॉल्व किया हुआ है, तो वो क्वेश्चन जरूर से आप देख लीजिएगा। अभी सोलहवें क्वेश्चन से इस आधार पर आपको समझ में आ जाएगा, और कहीं कोई क्वेश्चन होगा तो मैं उसमें भी आपको बताते जाऊंगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह पर बात करते हैं फटाफट से। गैर व्यापारिक संस्थाओं की आयगत प्राप्तियां और आयगत भुगतान दिखाए जाते हैं। यहाँ कौन सी बात कर रहे हैं, ध्यान रखने वाली बात है, आयगत प्राप्तियां और आयगत भुगतान कहां पर दिखाते हैं, व्यापारिक खाते में, प्राप्ति भुगतान खाते में, आय व्यय खाते में या लाभ हानि खाते में। तो देखिए मैंने बताया है कि व्यापारिक खाता और लाभ हानि खाता तो ये बनाने से रहे, क्योंकि ये क्या है, ये कैसी संस्थाएं हैं, ये संस्थाएं वो हैं जो क्या बताती हैं, जो अपनी ये बताती हैं, इनकम वो नहीं बताती, इनका उद्देश्य तो लाभ कमाना होता नहीं है, तो ये दोनों तो आने से रहे, ये वाले दोनों तो। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, क्या बोल रहे हैं, आयगत प्राप्तियां और भुगतान, प्राप्तियां और भुगतान। तो प्राप्ति भुगतान कहाँ में बताया जाता है, प्राप्ति भुगतान खाते में। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बी। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह पर। क्वेश्चन नंबर सत्रह आपके सामने आ गया है। आय व्यय खाता है, आय व्यय खाता कैसा खाता है, व्यक्तिगत खाता है, वस्तुगत खाता है, नाम मात्र का खाता है या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो आय व्यय खाता वो क्या है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर, इनकम और एक्सपेंडिचर बताता है। इनकम और एक्सपेंडिचर का मतलब क्या हुआ, जो रिवेन्यू नेचर के होते हैं। तो ये कैसे होते हैं, इनकम और एक्सपेंडिचर किस तरह के नेचर के होते हैं, नाम मात्र के। तो ये खाता भी कौन सा होगा, फिर नाम मात्र का खाता होगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी, नाम मात्र का खाता। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पर। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह आपके सामने आ गया है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह क्या बोल रहा है, प्राप्ति भुगतान खाता है। अब प्राप्ति भुगतान खाते में क्या होता है, प्राप्ति भुगतान खाते में हम क्या करते हैं, कैश में, कैश में, कैश। तो कैश क्या हो रही है, या तो कैश हमारे संस्था में आएगी या हम कैश का पेमेंट किसी को करेंगे, मतलब या तो हमको डोनेशन या किसी तरह से इनकम होगी या हम उसका व्यय करेंगे, सैलरी देंगे और बहुत सारे व्यय होते हैं वो करेंगे। तो ये क्या हो रही है, कैश का आना और कैश का जाना। तो ये कैसा है, कैश क्या होती है, वास्तविक होती है, तो असेट क्या होती है, वास्तविक होती है। तो इसलिए इसमें लेखा किसका किया जा रहा है, असेट्स का लेखा किया जा रहा है, इसीलिए ये कैसा खाता हो जाएगा, ये खाता हो जाएगा वास्तविक खाता। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा बी।
चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस पर। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके सामने आ गया है। पूंजीगत मदें, क्या बोल रहा है? पूंजीगत मदें आय व्यय खाते में दिखाते हैं। अब कौन सी मदों की बात कर रहा है ये? पूंजीगत मदों की। ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन इस तरह की दे देगा, पूंजीगत मदें या आयगत मदें। तो ध्यान रखिएगा पूछा क्या जा रहा है, पूंजीगत मदें कहां पर दिखाई जाती है? आय पक्ष में, व्यय पक्ष में, दोनों पक्षों में दिखाई जा सकती है, और बार मतलब आय में भी व्यय में भी दिखाई जा सकती है, या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए पूंजीगत मदें आय व्यय खाते में दिखाते हैं, तो देखिए पूंजीगत मदें आय व्यय खाते में दिखाते ही नहीं है। क्यों नहीं दिखाते हैं? क्योंकि आय व्यय खाता कैसा है? एक नॉमिनल अकाउंट है। आय व्यय खाता किस लिए बनाया जाता है? एक साल के लिए बनाया जाता है, मतलब एक ईयर के लिए, किसी एक ईयर के लिए बनाया जाता है, ठीक है, एक साल के लिए बनाया जाता है कि उस साल से संबंधित, उस साल से संबंधित ही इसमें आती हैं। पूंजीगत मदों का मतलब क्या हुआ? पूंजीगत मदों का मतलब हुआ जैसे हमने क्या खरीदी, मशीन खरीदी, मशीन खरीदी, मशीन व्यापार में मशीन खरीदी गई है। जैसे स्कूल में बात करें तो स्कूल ने क्या खरीदी, बस खरीदी, स्कूल ने बस खरीदी, बच्चों को छोड़ने के लिए बस खरीदी। तो अब ये बस क्या है? ये बस है, ये बस क्या है? ये बस है पूंजीगत मद। तो पूंजीगत मद को हम कहां पर दिखाएंगे? पूंजीगत मद को हम दिखाएंगे बैलेंस शीट में। बैलेंस शीट में किसमें दिखाते हैं? पूंजीगत मदों को बैलेंस शीट में दिखाते हैं, ध्यान रखिएगा। तो क्या ले आएगा हमारा आंसर? इनमें से कोई नहीं। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? डी। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बीस पर। क्वेश्चन नंबर बीस आपके सामने आ गया है। क्वेश्चन नंबर बीस पर बात करते हैं। और अगर आप हमारी ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये हमारा नंबर है eight nine six two four two nine six five three. और मैं लगातार वीडियो भी लेकर के आऊँगा, एमसीक्यू वीडियो तो चैनल पर लाऊंगा ही और समरी वीडियो भी लेकर के आऊँगा। पर अगर आप डिटेल्ड में क्लास पढ़ना चाहते हैं तो हमें इस नंबर पर संपर्क करके हमारी ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा। तो चलिए वापस से हम अपने क्वेश्चन पर आ जाते हैं। आजीवन सदस्यता शुल्क दिखाया जाएगा। अब ये क्या बोल रहा है? आजीवन सदस्यता शुल्क, लाइफ टाइम मेंबरशिप फीस होती है, उसको कहां पर दिखाना है? तो देखिए लाइफ टाइम मेंबरशिप फीस क्या होती है? पूंजी का फिर वो हो जाती है, पूंजी का एक पार्ट हो जाती है। तो इसलिए हम क्या करते हैं, उसको पूंजी में जोड़ देते हैं। हमको क्या हुई है, इनकम हुई है, लाइफ टाइम जो शुल्क है वो हमको मिला है, तो हमारी क्या हो जाती है, पूंजी माना जाता है इसे, और हम क्या करते हैं, इसे कैपिटल में जोड़ देते हैं। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, चिट्ठे में पूंजी कोष में जोड़कर दिखाते हैं, तो हमारा आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, समझ में आया। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 21 पर। क्वेश्चन नंबर 21 आपके सामने आ गया है। क्वेश्चन नंबर 21 क्या बोल रहा है, प्रवेश शुल्क है। मैं थोड़ा स्पीड में पढ़ाता हूं ताकि कम समय में आपको ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन देखने को मिले और आपको फटाफट से उसको देख पाएं, और बाद में भी अगर आप इसको रिवीजन करना चाहें तो उसमें भी आपका कम समय लगे। प्रवेश शुल्क, प्रवेश शुल्क कैसा है, आयगत है, पूंजीगत व्यय है, आयगत आय है, पूंजीगत आय है, या आयगत और पूंजीगत दोनों है, इनमें से कोई नहीं।
क्या बोल रहे हैं? प्रवेश शुल्क। ध्यान रखिएगा क्या बोला गया है यहाँ पर, प्रवेश शुल्क। तो प्रवेश शुल्क क्या होता है? अब देखिए प्रवेश शुल्क क्या है ना, दोनों तरह का मिलता है। क्या होता है, एक तो life time, life time fees मिलती है जैसा कि आपने ऊपर देखा है। तो प्रवेश शुल्क क्या होता है, एक लाइफ टाइम के लिए होता है और एक, एक ईयरली बेसिस पर आपसे लिया जाता है। एक क्या लिया जाता है, एक ईयरली बेसिस पर लिया जाता है, मतलब एक साल के लिए लिया जाता है। और एक बार क्या बोला जाता है, आप पूरी लाइफ टाइम के लिए एक ही बार फीस दे दीजिए, लाइफ टाइम मेंबरशिप प्रवेश शुल्क दे दीजिए। तो ये दोनों तरह का होता है, ठीक है, ये दोनों तरह का होता है। तो अगर एक साल के लिए दिया जा रहा है तो वो कैसा हो जाएगा, आयगत। परंतु अगर लाइफ टाइम के लिए दिया जा रहा है तो वो कैसी हो जाएगा नेचर, उसका पूंजीगत नेचर हो जाएगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आयगत और पूंजीगत। पर अगर ये पूछा जाए कि प्रवेश शुल्क एक साल के लिए दिया गया है, प्रवेश शुल्क करंट ईयर के लिए दिया गया है, क्या लिखा जाएगा यहाँ पर, प्रवेश शुल्क करंट ईयर से संबंधित दिया गया है, करंट ईयर से संबंधित मिला है, प्रवेश शुल्क जो मिला है वो करंट ईयर से संबंधित मिला है, तो फिर हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आयगत। परंतु अगर उन्होंने केवल पूछा है प्रवेश शुल्क किस तरह के होते हैं, तो दोनों तरह के होते हैं, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आयगत और पूंजीगत दोनों। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 पर बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने आ गया, क्या बोल रहा है, एक क्लब ने चंदा प्राप्त किया। अब ये क्या बोल रहे हैं, एक क्लब ने चंदा प्राप्त किया, कितना प्राप्त किया, तीस हजार रुपए, जिसमें से पिछले वर्ष के चंदे कितने हैं, दस हजार रुपए। पिछले वर्ष का चंदा मतलब ये तीस हजार में से दस हजार कौन सा है, लास्ट ईयर का है, और आगामी वर्ष मतलब नेक्स्ट ईयर का चंदा जो है वो कितना है, पांच हजार रुपए का है। तो प्राप्ति भुगतान खाते में कितना दिखाया जाएगा, देखिए प्राप्ति भुगतान खाते में कितना दिखाई जाएगी, कितनी अमाउंट दिखाई जाएगी, राशि दिखाई जाएगी, ये आपसे पूछा गया। तो देखिए एक बात मैं आपको बता दूं, जो प्राप्ति भुगतान खाता होता है, एक बात ये कंटेस्ट कर लीजिएगा, कभी भी आपका गैर व्यापारिक संस्थाओं में क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपका क्वेश्चन प्राप्ति भुगतान खाते से संबंधित कभी गलत नहीं होगा। वो क्या है, वो ये है कि किसी भी साल से संबंधित हो, किसी भी साल से संबंधित हो, पैसा किसी भी साल से संबंधित हो, चाहे वो पिछले सालों का हो चाहे वो अगले सालों का हो, अगर वो हमें मिला है तो वो हम प्राप्ति भुगतान खाते में लेते हैं। हमें कितनी अमाउंट मिली है ये ध्यान रखना है, कितनी अमाउंट मिली है ये ध्यान रखना है। अगर हमें एक्चुअल में अमाउंट मिली है, अगर यहाँ पर यह दिया जाता कि पिछले पंद्रह सालों का, पिछले पंद्रह सालों का, फिफ्टीन ईयर का, पिछले लास्ट पंद्रह सालों का हमको पांच लाख का चंदा इस वर्ष मिला है, क्या मिला है, पांच लाख का चंदा इस वर्ष मिला है, तो प्राप्ति भुगतान खाते में कितना आ जाएगा, पूरा पंद्रह सालों का। प्राप्ति भुगतान क्या बोल, प्राप्ति भुगतान खाते का मतलब ही क्या है, प्राप्ति और भुगतान, कितना मिला कितना भुगतान किया, बस, और कुछ नहीं, कुछ नहीं देखना है किस वर्ष से संबंधित, आपको बस एक चीज देखनी है कि वो हमें मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। तो इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, तीस हजार। तो हमारा आंसर हो जाएगा बी, तीस हजार रुपए। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस पर। क्वेश्चन नंबर तेईस मैंने अभी आपको ऊपर समझाया था, तो उससे बेसिस पर आपको यह हो जाएगा, भवन निर्माण हेतु दान प्राप्त हुआ दिखाया जाएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, हमको दान मिला है, दान मिला है, पर दान किससे रिलेटेड मिला है? भवन निर्माण से रिलेटेड मिला है, मतलब एक स्पेसिफिक चीज के लिए डोनेशन दिया गया है। यहाँ पर डोनेशन किस लिए दिया गया? स्पेसिफिक डोनेशन दिया गया है, ये बात ध्यान रखिएगा। किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए जब डोनेशन दिया जाता है, ठीक है, किसके लिए दिया गया है? स्पेसिफिक पर्पस के लिए जब डोनेशन दिया जाता है तो वो क्या होता है, वो फिर करें ना उससे रिलेटेड हो जाता है। तो वो हम अपने नॉर्मल रूटीन में यूज नहीं कर सकते उस डोनेशन को। उसका डोनेशन का यूज कहाँ किया जाएगा? उसका डोनेशन का यूज भवन निर्माण में ही किया जाएगा और कहीं डोनेशन का यूज नहीं करेंगे। तो ये हमारे लिए क्या हो जाएगी? लाइबिलिटी हो जाएगी। हम इसका यूज कहाँ पर करेंगे? केवल भवन निर्माण में ही करेंगे। तो इसलिए हम क्या करते हैं, इसको आय व्यय खाते में नहीं ले जाकर चिट्ठे में ले जाएंगे और दायित्व पक्ष में दिखा देंगे। क्यों? क्योंकि ये हमें किस लिए मिला है? ये डायरेक्ट मिला है हमें भवन निर्माण के लिए, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? चिट्ठे के दायित्व पक्ष में हम बताते हैं, तो हमारा आंसर हो जाएगा सी। ये बात ध्यान रखिएगा। परंतु अगर यहाँ पर भवन निर्माण ना देते, भवन निर्माण नहीं देते, भवन निर्माण नहीं दिया होता, ये दिया होता दान प्राप्त हुआ, तो बस हम फिर इसे आय व्यय खाते में ले लेंगे, ठीक है। हम क्या ले लेंगे, इसे आय व्यय खाते में सिंपली ले लेते हैं। अगर ये यहाँ पर ये नहीं देते, क्या नहीं देते, भवन निर्माण की बात ना देते हुए सिंपली ये हमें दे देते कि दान प्राप्त हुआ, तो फिर हम इसे कहाँ पर लेते, आय व्यय खाते में आय पक्ष में ले लेते। समझ में आई बात? अगर भवन निर्माण नहीं दिया होता तो। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पर। क्वेश्चन नंबर 24 आपके सामने आ गया है, निम्नलिखित में से आय व्यय खाते में नहीं लिखे जाने वाली मद है। अब ये क्या बोल रहे हैं, आय व्यय खाते में नहीं लिखाई जाने वाली मद क्या है, मतलब कौन सी चीज ऐसी है जो हम आय व्यय खाते में नहीं लिखेंगे। सरकारी सहायता, विशिष्ट दान, मानदेय या चंदा। देखिए आपको ये क्वेश्चन आसानी से बन जाएगा। क्या बोल रहे हैं, आय व्यय खाते में नहीं लिखी जाने वाली मद कौन सी होगी। तो देखिए आय व्यय खाते में कौन सी मद नहीं होगी। अभी देखिए क्या बोला है इन्होंने, विशिष्ट दान। विशिष्ट दान का मतलब क्या है, विशिष्ट दान, विशिष्ट दान का मतलब ऊपर ही दिया हुआ है, जैसे भवन निर्माण हेतु दान। ये कैसा दान है, ये दान दिया गया है पर किसी विशेष उद्देश्य के लिए दिया गया है, तो इसी प्रकार के दान को क्या बोलेंगे, विशिष्ट दान। तो हम विशिष्ट दान को कहाँ दिखाते हैं, चिट्ठे के दायित्व पक्ष में। तो बस यही मद हमारी क्या हो जाएगी, इसे आय व्यय खाते में नहीं दिखाया जाएगा। अब जैसे सरकारी सहायता, अब जैसे सरकारी सहायता कई बार संस्थाओं को मिलती है, सरकार की तरफ से भी सहायता मिलती है। जैसे अभी कोविड था तो कोविड में सरकार की तरफ से भी जो भी ऑर्गेनाइजेशन थे, कई ऑर्गेनाइजेशन उनको सरकार की तरफ से सहायता दी गई थी ताकि वो लोगों की मदद कर सकें, तो वो भी एक तरह का उनका क्या है, रेवेन्यू नेचर में। तो विशिष्ट दान कब होता है, जब किसी विशेष उद्देश्य के लिए दिया जाता है, तो उसको हम आय व्यय खाते में नहीं लेते हैं। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 पर। गैर व्यापारिक संस्थाएं आय ज्ञात करने के लिए बनाती हैं। अब क्या बोल रहा है, गैर व्यापारिक संस्था, एकदम इजी क्वेश्चन है, पर मैंने आपको बोला है कि इजी क्वेश्चन भी आएंगे और इस बार माइनस मार्किंग है, ये बात ध्यान रखिएगा, माइनस मार्किंग है, वन फोर्थ माइनस मार्किंग है। तो वन फोर्थ माइनस मार्किंग से एग्जामिनर को भी पता है कि बच्चा अब और प्रेशराइज्ड होगा। देखिए एग्जाम का प्रेशर हर किसी को होता है, चाहे वो आपकी एग्जाम हो या हमारी एग्जाम क्यों ना हो, किसी की भी एग्जाम एग्जाम होती है।
एग्जाम में अगर कोई भी बच्चा जब बैठता है तो उन्हें पता होता है, एग्जामिनर को भी ये पता होता है कि बच्चा प्रेशर में होता है, थोड़ा तो प्रेशर सबके पास होता है, चाहे उनकी प्रिपरेशन कितनी भी अच्छी क्यों ना हो। तो एग्जामिनर इस बार नेगेटिव मार्किंग होने से ये हो गया है कि आपका एक तो कट ऑफ, मतलब इसमें तो अभी आपको केवल क्वालिफाई करना है, पर फिर भी एग्जामिनर को पता है कि ये भी डिफिकल्ट और पड़ेगा। पिछली बार भी पेपर डिफिकल्ट थोड़ा था, तो इस बार भी उन्हें पता है कि अब तो माइनस मार्किंग हो गई, तो बच्चा थोड़ा संभल के क्वेश्चन सॉल्व करेगा, कुछ क्वेश्चन नहीं आएंगे तो वो तुक्के नहीं लगाएगा, तो अब थोड़ा सा और टफ हो गया है पेपर, तो इसलिए एग्जामिनर सही सरल क्वेश्चन भी डालेगा। तो कभी भी कोई सरल क्वेश्चन आए तो उसको अच्छे से पढ़ें, और दूसरा जब एग्जाम में भी सरल क्वेश्चन आए तो हड़बड़ाहट में उसको गलती ना करें। मतलब जहां पर आपको लग रहा है कि मैं यहाँ पर मार्क्स ला सकता हूँ, जो भी आपके एक सब बच्चों का एक अपना एक स्ट्रॉन्ग पोर्शन जरूर होता है सब सब्जेक्ट में कि ये मेरा स्ट्रॉन्ग पोर्शन है, तो जब स्ट्रॉन्ग पोर्शन से क्वेश्चन पूछा जाए तो कोशिश ये करें कि वहां से आप गलती ना करें, क्योंकि माइनस मार्किंग भी एक बड़ा फैक्टर साबित होगी। ठीक है, तो जब ऐसे सरल क्वेश्चन आए तो आपको पता होना चाहिए और उसके आप आंसर अच्छे से दे पाए। चलिए, तो क्या बोल रहे हैं, गैर व्यापारिक संस्थाएं आय ज्ञात करने के लिए बनाती हैं। तो गैर व्यापारिक संस्थाएं आय ज्ञात करने के लिए क्या बनाएंगी, आपने ही आंसर दे दिया होगा अभी तक, और आप आंसर भी कमेंट करते जाइएगा तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, आय व्यय खाता सी। चलिए।